सर्वप्रथम आह्वान करें हम परात्पर एवं परात्परा जननी की सम्मिलित दिव्य चेतना का, वह अवतरित होकर वर्तमान में परात्पर के प्रतिनिधि स्वरूप प्रादुर्भूत हुए महायोगी महर्षि श्री अरविंद द्वारा विरचित सावित्री महाकाव्य के book 1 canto 4 the secret knowledge 53वें पृष्ठ की 26वीं पंक्ति पर 38वें इंस्टॉलमेंट में हमारी चेतना को अपनी चेतना के साथ रखकर ऊर्ध्वारोहण कराएं, ताकि रखे गए भाव को, विचारणा को, मंत्रों को, सूत्रों को प्रकट होने पर हम ठीक ठीक देख सके, जान सके, सीख सके, समझ सके, तदनुरूप साधना के ध्रुव पथ पर अपना कदम आगे बढ़ा सकें। इसी मनोभाव से हम प्रयत्न करते हैं। कहते हैं महायोगी, He waits to see the consequence of his acts. He waits to weigh the certitude of his thoughts. He knows not what he shall achieve or when. He knows not whether at last he shall survive or end like the mastodon and the sloth, and perish from the earth where he was king. He is ignorant of the meaning of his life. He is ignorant of his high and splendid fate. पूर्व के कुछ भाव को साथ रखकर सरल भाव की ओर हम आगे बढ़ते हैं। कहते हैं, मन जो सृजित सृष्टि में विकास क्रम में सर्वोच्च अभिव्यक्त स्वरूप मानव को विकसित करके वर्तमान में ले आया है, इस सर्वोच्च विकसित स्वरूप मानव का अपरा प्रकृति काल शासित संशयात्मक मन घटित होने वाले महाप्रकृति शक्ति संचालित क्रियाएं घटनाओं एवं इनसे प्रभावित होकर चलने वाले विचार एवं कामनाओं के दबाव में कर्म करते रहने को बाध्य बने रहकर अपने द्वारा किए गए कर्मों के परिणामों की निश्चिति एवं विशुद्धता पर अनभिज्ञता एवं असमंजस के कारण किए गए कर्म परिणाम के लिए उत्सुकता से प्रतीक्षा करता है, क्योंकि उसको उपलब्ध ज्ञान की क्षमता की सीमितता के कारण स्पष्ट बोध ज्ञान नहीं पा सकता। इस प्रकार से विश्व मन की वैश्विक मनस्चेतना से प्रवाहित विचारों को अपने विकास की क्षमता के अनुरूप अपने मन में प्रवेश पाते हुए देखता एवं इन प्रवेशित विचारों को विचार में डूबकर वातावरण प्रभावित बनकर संयोजित करके आकारों में ढालता, किंतु नहीं जानता ये आकारित विचारों की सत्यता व विश्वसनीयता कितनी है। इसके लिए उसे विचारों की बाह्य जगत क्रियाकलाप में घटित होकर निश्चितता या उनके विपरीत परिणाम आने तक प्रतीक्षा करनी ही होती है। इस प्रकार मन निज विचारों के निश्चय की नित शक्ति मापने को सदैव आतुर बना रहता है। वह अपने लक्ष्य का भी ठीक ठीक आकलन नहीं कर पाता। उसके मन की गहराइयों में बाह्य पदार्थ विषयक परिणाम के प्रति संशयात्मक विचार की आकारित लक्ष्य प्राप्त होगा या नहीं होगा वह नहीं जानता। वह यह भी नहीं जानता कि क्या प्राप्त करेगा, या आकारित विचार की सत्यता प्रति आश्वस्त होने पर भी उसको कब कहाँ ठीक ठीक परिणाम प्राप्त होगा अथवा नहीं होगा, नहीं जानता। सृजित सृष्टि के विकास क्रम में वर्णित 10 अवतारों की कथा एवं वैज्ञानिक डार्विन प्रतिपादित विकासवाद सिद्धांत के विचार से मानव मन सदैव आक्रांत होकर कि जैसे सृजन में अनेक जाति प्रजाति के जीव जंतु का क्रम विकास में लोप होते जाना, जैसे कि रेप्टिलियन युग में विशालकाय डायनासोर से पृथ्वी खचाखच भरी थी और काल चक्र में युगों पश्चात लुप्त हो गई यह जाति। इसी प्रकार सृजित सृष्टि में अनुपयोगी हो जाने पर प्रकृति ने मैमेलियन युग के विशालकाय मेस्टोडियन स्तनपायी हाथी की प्रजाति का धरती से लुप्त हो जाना या विशालकाय स्तनपायी स्लाथ जाति का धरा से लुप्त हो जाना, इसी प्रकार वर्तमान के विकसित स्तनधारी सर्वश्रेष्ठ विकसित मानव जो आज धरती पर राजा बना शासन करता फिरता है, फिर भी वह दृढ़ निश्चयता से नहीं जानता कि विकास क्रम में अंततः वह जीवित भी रह पाएगा या नहीं, अथवा उसका भी हर्ष रेप्टिलियन युगी डायनासोर अथवा मैमेलियन युगी मैस्टेडोन व स्लाथ के समान लुप्त प्राय होकर धरती से अस्तित्व ही समाप्त हो जाएगा। जहां आज धरती पर मानव की श्रेष्ठता का शासन का डंका बज रहा है, इस जगत से उसका नामो निशान ही मिट जाएगा क्या, इसका भी उसको ठीक ठीक अभी पता नहीं है कि भावी सृष्टि सृजन हेतु मानव की महाप्रकृति के लिए उपयोगिता कितनी होगी। अंत पुरुष पर पड़े अचित अज्ञ आवरण से प्राप्त धूमिल मनश्चेतना ज्ञान की अक्षमता एवं अज्ञानता के कई प्रकार हैं। वह मानव को प्रत्येक किए गए कर्म की क्रिया में प्रभावित करता ही रहता है। यहाँ तक कि मूल संबंध विच्छेद स्मृति के कारण वह अपने लक्ष्य को ही जीवन की क्रियाकलापों में भुला बैठा है। इसके परिणाम स्वरूप वह उसके जीवन के महत्व एवं उपयोगिता के सत्य को देख पाने में भी लगभग अक्षम ही हो गया है। प्रायः जगत की जटिल न समझ आने वाली गतिविधियों में ही पूर्णतया प्राप्त इंद्रियों से सज्ञान बने रहकर तन्मय बना रहता है। जगत की घटित होने वाली घटनाओं से उसका क्या संबंध है, उसके धरती पर होने का क्या कारण वो महत्व है, उसका मन इसका निश्चित उत्तर नहीं पा पाता। लक्ष्य, वजूद, महत्व के प्रश्न की जटिल गुत्थी सुलझा न पाने से और अधिक उलझकर इसके विचार को ही त्याग कर काल के गाल में मानव समाते जाता है। अपने ही जीवन के धरती पर होने के अत्यंत महत्वपूर्ण होने का उसे कभी भी पता नहीं चल पाता है। सृजित सृष्टि के विकास क्रम में अपनी गौरवशाली उच्च नियति की व्यक्त स्वरूपों में विकसित होते हुए प्राप्त कारणों के दिव्य रूपांतरणों उपरांत स्वयं अपने मूल तुल्य जीवन यापन को ही भुला बैठा है। इसका इस बेचारे अज्ञानी मानव को कुछ भी होश अभी नहीं है। आज हम इस सारगर्भित विषय को यही विराम देते हैं। आह्वान पर अवतरित हुई परात्पर एवं परात्परा जननी की सम्मिलित दिव्य चेतना, जिन पर आरूढ़ होकर हमने सावित्री महाकाव्य के दिव्य सूत्रों मंत्रों को प्रकट होने पर देखा, सीखा, समझा जाना, अवतरित हुई दिव्य चेतना से हम निवेदन करें, प्रकट हुए इस ज्ञान को, विज्ञान को हमारी सत्ता के स्तरों में उचित स्थान प्रदान कराएं, ताकि जब जब हमें इस ज्ञान विज्ञान की साधना के दुरूह पथ पर आवश्यकता हो, तब तब यह ज्ञान विज्ञान जागृत होकर साधना के दुरूह पथ पर अपना कदम आगे बढ़ा सके। इसी मनोभाव से हम कुछ पलों के लिए ध्यान की गहराई में प्रवेश कर जाएं। सचेतन, सावधान, सावचेत बने रहें। भागवत क्रिया हमारी सत्ता के स्तरों में संपन्न होने जा रही है।
ओ।